नमस्कार में नीरश कुमार राठोर घमासान.com से आयाया मिंदोर के कॉंक्लेव में आज मेरे साथ में गेस्ट स्पिकर्स हैं विनु जेन मेडम और हर्षिता जेन आप दोनों सिष्टर हैं और सेकंड जनरेशन फैमिली बिजनेस आप रन करने हैं फिलाल राइस्थान में दोनों यूके की यूनिशिटी से ग्रेजुएट हैं और दोनों ने अपने बिजनेस में काफी नया इनोवेशन और नया आपकी क्या क्या जर्नी रही हैं? मैंने दोहजार आठ में अपनी एजुकेशन ख़तम करने के अबाद में फैमिली बिजनेस जोईंग किया था और मैंने स्टार्ट किया बहुत ही बेसिक लेवल पे अलग अलग डिपार्टमेंट्स में थोड़ा थोड़ा वख बिताया और उसमें जाके फिर धीरे धीरे मैं अब प्रोजेक्ट कोडिनेशन और हुमन रिसमें सारे हमारे जो प्रोजेक्स पर जितनी भी मैंन पावर होती है उसमें मैंन पावर को किस तरह से रिक्रूट करना उनको वहां पर किस तरह से बनाय रखना एक हैपी सिच्वेशन में और उनको किस तरह से कंपनी के साथ एक जोड़े रखना वो मेराज एक मेन काम बना हुआ हर्षिता में आपसे एक कुछिशन पुछना चाओंगा इस कंपनी में आप अभी क्या अभी देख रहे हैं आपकर क्या रोल है और आपने कब जॉइन किया था मैंने चार साल पहले जॉइन किया था अपनी ग्राजुएशन के बाद में सो जब मैं वापिस आई थी तब मैंने पहले टेक्निकल क्यूंकि सिविल इंजरिंग पड़ी थी तो सोचा था कि कुछ टेक्निकल में कुछ करूंगी बट इतना जादा में को अपीलिंग नहीं लग आज वो 132 करोर्स है वो चार साल के अंदर ओवर 40% क्रोथ आई है कंपनी के अंदर मैं अभी पूरा बिजन्स देवलप्मेंट एपार्टमेंट देख रही हूं कंसल्टिंग का जो एरिया है वो सर्जिस सेक्टर में आता है इसमें आप कुछ और भी इनोविशन या कुछ नए आइडिया आपने बिजन्स में अपने मतलब अप्लाइ किये होंगे जिसकी वज़े से आपका तरन ओर बड़ा होगा वो कौन सा एरिया है बेसिक जो मिर को लगा कि हम लोग कॉलाबिरेशन नहीं करते हैं हम लोग इंगेन माइसेट के अंदर एक दूसरे से कंपीट करने में लगे रहते हैं कि हमको उसके आगे जाना है अगर हम किसी चुराये पे भी खड़े होंगे तो हम लोगों का यह रहते है कि हम उसके आगे जाके कैसे खड़े हो लेकिन मैं जब वहां से आई यह सोच कि कि मेरे को कुछ अलग करना है तो जब मैंने यह लोगों का यह thinking देखी तो सबसे पहली चीज़ कि यह thinking से हमको अलग कुछ करना है तो कॉलाबिरेशन किया दूसरी बड़ी companies के साथ में उन लोगों की जो टेक्नलोजी है उसको यहां लेकर आए तो उसके कारण हमारा बिजनेस बहुत ज़्यादा डिवर्सिफाय हुआ है और एक्स्पोनेंशल ग्रोथ मिलिये हम लोगों को अभी जैसा कि बोर भी जो गेस्टिस्पिकर्स बोल रहे हैं कि अभी हमारे यहां के इंडिया के कॉलेजेस से और यूनिशिटिस से जितना भी यूमन रिसोर्स निकल रहा है स्टुडेंट्स जो पास आउट हो रहे हैं हर साल वो सभी अनिस्किल्ड निकल रहे हैं जाता तर इरियास के बारे में नौलेज नहीं है तो यह जो इस्किल्ड गेप इसे को यूशु होगा इंडुस्ट्री में भावश्य में और इस्किल्गप को अपन केसे दूर कर सकते हैं इसका कोई आईडिया आपके पास बाइस है बट हम लोगों को उतने skilled लोग नहीं मिल पा रहे हैं जो वो काम को कर सके हम लोग जिस environment में बड़े होते हैं तो वहाँ पर हमारे यह होता है कि जब हम लोग college में ही होते हैं तब कि कहीं से जब training करनी होती है college के अंदर तो वो एक certificate हमने कहीं से जुगार लिया कभी लिकिन office का वो ही नहीं देखा कि कभी office ही नहीं गए तो जब तक आप खुद को अपने आपको skill नहीं करना चाहेंगे तब तक आप skill नहीं हो पाएंगे कि हम लोग यह नहीं सोचे कि अगर हम college में हैं तो हम लोग काम कैसे करेंगे या फिर दिमाग में अपने वो prejudice नहीं रखे हम लोगों को skill होने के लिए हम लोगों को अपने आप पे काम करना पड़ेगा तब ही हम लोग skill बन पाएंगे इसमें एक problem और है हमारे भी current सिनारियो में जो है colleges में जो curriculum पढ़ाया जाता है वो उतना up to date नहीं है जिस तेजी से हमारी industry बढ़ रही है अगर हम कुछ top के colleges को छोड़ दें IIT और इसी कुछ अच्छे engineering institutes वहाँ पे फिर भी वो exposure बच्चों को मिल जाता है पर बाकी जो बच्चेवे colleges हैं वहाँ पे अभी भी हम उस पुराने तरीके से पढ़ाय जा रहे हैं तो वह हमें अब इस अब टाइम के भी हो चेंज करना पड़ेगा जैसे हम लोग के जो पूरी school life और college life में होता है कि हम लोग spoon feed किये जाते हैं और यह देखा जाता है कि हम लोग उस चीज को कितना जादा रटा कैसे मारे उस चीज का बस हम लोगों को वो information याद होनी चाहिए हम लोग उस information को apply कैसे करें उसको implement कैसे करें वो चीज हम नहीं जानते तो हम लोगों को education system के अंदर यह change दाना पड़ेगा कि हम लोगों को more towards application आना पड़ेगा as compared to कि हम लोग बच्चों को spoon feed हाँ यह theorem है इस theorem को याद कर लो तो exam में marks आ जाएंगे उसकी बचाए हम लोगों को यह करना पड़ेगा कि वो theorem है तो उस चीज को हम apply कैसे करें आप यूद को कुछ message देना चाहेंगे आप एक young entrepreneur है और एक successful business model आपने अपनी कंपनी में apply किया फोरें से सीख कर तो यहां पर 90% start-off fail हो हो है इंडिया में इस समय है उनके लिए कुछ संदेश, कुछ motivational message आप की तरफ से बचाएंगे दो इंपोर्टन चीज है एक पहला कि अपने आपका potential है उसको पहचाने कि अपनी हार न मानते हुए आगे बढ़ते रहें आज अगर आप कोई चीज नहीं कर पाते हैं और उसको कल फिर उठे फिर आगे जाकर बढ़े वो एक जो constant faith और constant belief है कि मैं यह कर सकता हूँ यह ज़रूर उसके बनाए रखें किसी भी अपने एक काम में अगर उस एक काम को पहचाने जरूर है और दूसरा यह है कि किसी भी जो भी काम कर रहे हैं उसमें क्वालिटी को अभी नजर अंदाज ना करें जो भी आप काम कर रहे हैं जाए सर्विस में हो जाए आप किसी product को बना रहे हो क्योंकि जब तक क्वालिटी पर आप धिहान देंगे तब हो सकता है शुरू में वो ग्रोथ कम हो सकती है बाकी लोग आपसे जादा आगी तेजी से बढ़ेंगे मगर जब तक आप वो क्वालिटी बनाए रखेंगे एड दी एंड आप ही होंगे सबसे आगे रहेंगे आज एक चीज और मैंने काउंट करी अर्चिता जी आपके लिए प्रशन है कि आप क्योंक्लेव की सबसे यंगेश्ट इस्पिकर थी मेरे खेल से एक ओनर वाली बात है तो आपको क्या फील हुआ वहापर मेरे लिए यह बहुत ही जादा ओनर वाली बात थी कि मुझे इस कॉंक्लेव में बुलाया गया यह इतना अच्छा प्लाटफोर्म मिला में को अपनी जर्नी को शेयर करने के लिए मैं बहुत ही जादा ओनर डू और थाइंक दी कॉंक्लेव दी आये में कॉंक्लेव कि उन लोगों ने मेरे को यहाँ बुलाया और मुझे यह चांस दिया कि मैं अपनी जर्नी को यहाँ पर शेयर कर सकूँ थैंक्यू विरमश मेटम आपने अपना समय दिया घमासान.com की टीम के लिए थैंक्यू अच्यू पाँचे